दोस्तों अगर आपका पेट फूला फूला रहता है आपको गैस बनती है आपको एसिडिटी की समस्या है तो आपको जरूर करना चाहिए वायू निसकासनासन का अभ्यास जैसा की नाम से ही पता चल रहा है वायू निसकासनासन वायू means wind निसकासनासन means उसको release करने वाला पॉ आपके तंत्री का तंत्र यानि आपके brain का communication बाकी सारे body parts से कैसे होता है इन तंत्री का तंत्र के कारण nervous system के कारण तो आपके nervous system की कारिक्षमता improve होगी आपकी body में जो lower body में जो stress है उसको दूर करने में मदद मिलेगा तो stress भी कम होता है साथ ही hip joints की mobility flexibility improve होगी कमर के आसपास की चरवी जांगो के आसपास की चरवी hips की चरवी भी कम होगी साथ ही इसका अभ्यास अगर महिलाएं करती रहती है तो periods के दौरान जो pain होता है या आनियमित्ता बनी रहती है या pregnancy के दौरान normal delivery को भी ये promote करेगा क्योंकि हम इसमे squatting position पे बैठ के अभ्यास करेंगे पूरी की पूरी spinal cord को ये opposite stretch देने के कारण आपकी read की हड़ी का लचीलापन यानि flexibility, spinal flexibility को भी improve करता है तो ये तो हुए कुछ चुनिंदा benefits जो मैंने आपको बताएं साथ ही इसका अभ्यास जब आप करें वो लोग विशेश ध्यान रखें अगर आपको slip disc की समस्या है, recent अगर आपके घुटने में दर्ध हैं, बहुत excessive दर्ध हैं तो इसका अभ्यास ना करें, वैसे तो मैं इस वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ tips जरूर बताऊंगी जिनके घुटने में थोड़ा minor दर्ध हैं, वो भी किस तरीके से modification से अभ्यास कर लें, तो आज की वीडिय को modify करूंगी, जिससे जिनके घुटने में दर्ध हैं, या hip joints बहुत tight हैं, जो complete beginner हैं, वो भी इसका अभ्यास आसानी से कर लें, तो आपको करना क्या है, इतनी मेहनत मैं कर रही हूँ, तो आपको सिर्फ इतना करना है कि इस channel को subscribe कर देना है, ताकि आप इस परिवार का आपको पसंद आए, तो इस वीडियो के लिंक को copy करके अपने दोस्तों अरिश्यदारों के साथ भी खूब शेयर कीजेगा, नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा, आप सभी का स्वागत करती हूँ, आपके अपने YouTube चैनल योगावित शहीदा में, दोस्तों, कैसे हैं आप सभी वायू निसकासन आसन का अभ्यास करने से पहले मैं आपको कुछ warm-up practices दरूर बताऊंगी, क्योंकि ये deep hip पर effect डालेगा आपको squatting position पे बैठना है, तो पहले पैरों को खोल लें, दोनों हाथों को body के पीछे रखें, पैरों को इस तरीके से आराम से tap करें, और अपनी ankles को in and out move कर लें, क्योंकि squatting position पे जब आप बैठेंगे, तो उसका काफी अच्छा effect आपके ankles पर आता है, और अगर शुरू शुरू में ना बैठ पाएं, तो ये सारी practices जरूर कर लें, अपने दोनों पैरों को ऐसे तूरा 360 degree घुमाएंगे, clockwise और anti-clockwise, 15-20 बार अगर इसका अभिया आप करते रहते हैं तो पूरे पैरों पर मजबूती आती है, anti-clockwise इस तरीके से, गोल, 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 इस तरीके से ऐसे घुमाएंगे, अब दोनों पैर के पंजों को एक दूसरे के साथ जोड लें, ताकि जिनको थोड़ा tightness है, hip joints के around, वो थोड़ा सा पैर खुल जाए दोनों पैरों को ऐसे एक दूसरे के साथ जोड लिया, उंगलियों को फसाया और पैरों को पकड़ लिया, अब धीरे से अपने दोनों एडियों को जितना हो सके, जितनी आपकी flexibility हो, आपने pelvic region के पास लेके आएं और कमर को सीधी रखें, बहुत सी लोग ना ऐसे कमर को मोड के रखते हैं, कमर को सीधी रखें, और फिर दोनों घुटनों को उपर, नीचे, उपर, नीचे, जैसे तितलियों के पंक फड़ फड़ाते हैं उस तरीके से ऐसे उपर, नीचे, तो इसका अभ्यास कम से कम, कम से कम, अगर हर दिन आप 5 मिनट कर लेते हैं तो इससे पूरे hip joints में flexibility आपकी improve हो जाएगी और साथ ही महिलाओं को तो ये आसन वर्दान है, ना सिर्फ महिलाओं, पुरुष को भी ये आसन वर्दान है, क्योंकि इससे जो भी लोग struggle करते हैं, infertility की समस्या, inconsistent period होते हैं, prostate gland में जो enlargement होता है, तो उसके समस्या में भी बहुत ही जादा आप को लाब मिलता है, तो अब इसका अभियास करने के बाद, दोनों घुटनों को एक दूसरे के साथ जोड़े और एक बार इस तरीके से हग कर ले, थाई को बेली की तरफ लेके आए, तो इससे बड़ा अच्छा आराम मिल जाएगा, फिर उसके बाद क्या करेंगे, अपने द दोनों पैरों को ऐसे बादी के सामने स्ट्रेच करें, और फिर धीरे धीरे दोनों पैरों को ऐसे घुटने से मोड़े, गुटने से मोड़े लेकिन स्पाइरल कॉर्ड ऐसे जुकी ना रहे, सीधी रहे, कान कंधे से दूर रहे, सामने देखें, और फिर क्या करें, राइट 80 की तरफ ड्रॉप करेंगे ऐसे और अपना चहरा राइट कंधे की तरफ घुमा देंगे जब आप गुटनों को लेफ्ट साइड ड्रॉप करें तो चहरे को राइट साइड घुमा दें और फिर जब आप दोनों गुटनों को राइट साइड ड्रॉप करें तो चहरे को लेफ छोड़े ना रखेई तो अभी जब हम निसकासन आसन का अभ्यास करेंगे वायू निसकासन आसन का अभ्यास तो उसमें यह لا इसारी करने से पहले अगर आप कर लेते हैं तो आपको बड़ी ही आसानी होगी सांज छोड़ते हुए गुटना ड्रॉप करें, सास लेते हुए सामने देखें, सास छोड़ते हुए गुटना ड्रॉप करें, सास लेते हुए सामने देखें, इसका अभ्यास अगर आप 15 से 20 राउंड हर दिन करते रहते हैं, तो आप इसका इफेक्ट गर्दन, कंधे का दर्द कम होगा, स्पाइनल कॉर्ड पर ट्विस्ट आ रहा है साथ ही डाइजेस्टन इंप्रूव होगा क्योंकि आप इसका इफेक्ट बेली पर भी देख रहे हैं ऐसे तो इस तरीके से अभ्यास कर लिया अब इसके बाद जरा अपनी स्पाइरल कॉर्ड को भी बहुत अच्छी तरीके से एक्टिवेट कर लेते हैं तो जरा बैठे बैठे ही स्पाइरल ट्विस्ट कर लेते हैं सास लिया और सास शोड़ते हुए लेट पाम को राइट घुटने पर रखा and look back सास ले और सास शोड़ते हुए राइट पाम को लेफ्ट घुटने पर रखें and look back पीछे देखें ऐसे, इसका भी अभ्यास 15 से 20 बार कर लें, इसका effect आप देखेंगे कि पूरे के पूरे abdominal region पर पड़ रहा है ऐसे, सास लें और सास छोड़ें, सास लें और सास छोड़ें, सास लें और सास छोड़ें, सास ले हो गया कि physically move करने के साथ सासों का भी ध्यान रखें, जैसे से आप अपने सासों को सिंक्रनाइज करते हैं, बोडी की movement के साथ, तो इसका असर आपको आपके मांसिक तनाव को कम करने बेभी भी होता है इस तरीके से, जब last round करें, तो कुछ दिर एक साइड रुख जाए, और तो इस आसन के अभ्यास के लिए सबसे पहले हम squatting position पे बैठेंगे, तो जब squatting position पे बैठेंगे तो दोनों पैरों के बीच में कम से कम दो फूट का आप फासला कर लेंगे, दो फूट का फासला करने के बाद एडिया अंदर की तरफ है और आपका जो पैर का अंगुठा है उंगलिया है वो बाहर की तरफ है ना आराम से squatting position पे बैठ गया फिर उसके बाद घुटने बाहर की तरफ है दोनों shoulders को इस तरीके से knee out and shoulder in इस तरीके से बाहर की तरफ से नहीं अंदर की तरफ से ऐसे रखेंगे फिर दोनों हाथ की हथेलियों को अंगुठा उपर रखना ह बाकी की चार उंगलियों को जैसे envelope में हम letter डालते है ना उस तरीके से ऐसे अंदर की तरफ ऐसे रखना है यह हुआ और फिर ऐसे अंदर की तरफ ऐसे तो दोनों पैर के जो हाथ के अंगुठे हैं थम्भ है वो पैर के उपर होंगे और उंगलिया अंदर की तरफ लिफाफे की तरह ऐसे इस तरीके से डालना है तो नी आउट हो गई और आपका बाजू जो है आपकी नी को बाहर की तरफ पुश कर रहा है तो आप देखिए इस ऐसे squatting position पे बैठने मात्र से आपके hip joints की mobility, flexibility, pelvic region पर blood flow improve होने से आपके genitals के लिए बहुत ही अच्छी ये एक practice हो गई अब ऐसे आराम से बैठने के बाद इस तरीके से चट की तरफ देखेंगे और फिर उसके बाद थोड़ा देर रुकेंगे इससे spinal cord को बहुत अच्छा आराम गर्दन के आसपास की जो tension कंधे की आसपास की जो tension है वो दूर भागेगी और फिर चट की तرف देखने के बाद धीरे से अब अपने hip को उठाएंगे इस तरीके से hip को उठाने के बाद और फिर अपने सर को ऐसे अंदर की तरफ लेके जाएंगे दोनों बाजुओं के बीच में से ऐसे और यहां पर रुकेंगे फिर से धीरे-ध तीरे सांस लेंगे and वापस से squatting position पे इस तरीके से बैट जाएंगे अब इसमें देखिए सांसों का बहुत ध्यान रखके अभ्यास करना है यह तो मैंने बता दिये कि physically आप अपनी body को कैसे move करेंगे अब सांसों का ध्यान रखते हुए सांस लेते हुए ऐसे थोड़ा सा पीछे की तरफ lean back होंगे इस तरीके से इससे क्या होगा spinal cord गर्दन कंधों पर अच्छा opposite stretch आ गया सांस लीजिए और सांसों को रोकिए एक दो तीन तीन काउंट तक रोका और फिर धीरे धीरे hip को उठाईए और सांस छोड़ना शुरू कीज जिए और जितना हो सके घुटनों को सीधा कीजिए सांस चोड़ दीजिए और सांस चोड़ने के बाद रुकिये एक दो तीन फिर से सांस लीजिए और सांस लेते हुए ऐसे hip को drop कर दे और फिर से इसका अभयास पास से आट बार करना है सास लीजिए, सास ले रहे हैं और सास लेने के बाद सासों को रोकिए, look up towards the ceiling, one, two, three, और सास छोड़ते हुए spinal cord को सीधा कीजिए, hip को अब कीजिए, घुटनों को जितना हो सके सीधा कीजिए, और अपने सर को जितना हो सके अपने घुटनों की तरफ लेके जाए, hold कीजिए, one, two, three, तो inhale, फिर से squatting position पे आ गए, तो आप समझ गए, इसमें जब आप inhale करेंगे, तो पीछे की तरफ ऐसे थोड़ा सा अपनी spinal cord को सीधा करेंगे, और फिर उसके बाद सास को रोकेंगे, retention करेंगे, कुमभग करेंगे, और फिर उसके बाद सास छोडेंगे, और सास छोड होने के बाद भी सासो को रोकेंगे, फिर से जड़ा एक बार squatting position पे बैट कर वापस से देखिए, दोस्तों अगर आप मेरी निगरानी में रहके योग का अभ्यास करना चाहते हैं, तो आप सभी का स्वागत है मेरी online yoga classes में, इन online yoga classes को जून के माध्यम से सुबह 7 बजे से 8 बजे कंड़क किया जाता है, मेरी निगरानी में रहके, जो मेरे students हैं वो योग का अभ्यास करते हैं, चाहे वो देश में हो, इंडिया में हो, चाहे इंडिया के बाहर हो, जून के माध्यम से सभी connect होते हैं, अब मेरे students को इन yoga classes से बहुत फायदे हुए हैं, चाहे वो diabetes की सम समस्या, मूट आपा जादा बढ़ गया है, weight gain करना चाहते हैं, weight lose करना चाहते हैं, आपको PCOD की समस्या, high blood pressure है, hypertension की समस्या है, insomnia रात में नीद ना आने की समस्या है, depression की समस्या, anxiety की समस्या, किसी भी तरीके का stress है, overthinking बहुत जादा करते हैं, ऐसी और भी जितनी भी lifestyle disorder, disease है यकीन मानिए, उसमें योग आपकी बहुत मदद कर सकता है, और जब आप प्रशिक्षित योग गुरु की निगराने में अभ्यास करते हैं, तो आपको और भी जादा लाब मिलते हैं, अगर इन online yoga classes को आप join नहीं कर पाते हैं, तो मेरे द्वारा develop किये हुए कुछ courses है, yoga for beginners का course या pranayama और meditation का course ये course आप purchase कर सकते हैं, इन courses को आप जब purchase कर लेते हैं, तो आप अपनी flexibility के हिसाब से, दिन में किसी भी वक्त आपको जब time मिले, इन courses की वीडियो को आप on करके, पूरे एक घंटे का भ्यास, आपको yoga, sun, pranayama, meditation, सब सिखाया जाएगा step by step, और beginners को ध्य इन courses के बारे में अगर आपको और भी detail चाहिए, तो आप मेरी website विजिट कर सकते हैं, जो कि है www.yogavidshahida.com या कि फिर अगर आप website नहीं विजिट कर सकते हैं, तो आप एक whatsapp कर सकते हैं, जो कि नीचे आपको screen में ये number दी गया है, तो अपने दोनों हाथों को पैर के नीचे ऐसे फसा लिया, इस तरीके से, ऐसे उठाया पैर, और जैसे चिठी डालते हैं न, ऐसे envelope पे, और घुटन सास छोड़ते हुए, अपने घुटनों को पूरा सीधा करें, और ऐसे सर को अंदर की तरफ लेके जाएं, जितना आपका घुटना सीधा हो सकें, hold करें, सासों को रोकें, one, two, three, सास लें, अब थोड़ा इसमें breathing को आप retention का time बढ़ा सकते हैं, सास लिया, सासों को अंदर र रोकें, one, two, three, four, और सास छोड़ते हुए, हिप को अप करें, सास छोड़ते रहें, सास छोड़ते रहें, जब सास छोड़ते पूरा, तो सासों को रोकें, one, two, three, four, फिर से सास ले लें, पीछे की तरफ देखें, और आज करें, ऐसे, छट की तरफ देखें, one, two, three, सास ले लिया सांसों को रोके एक तो चार और सांस छोड़ते हुए फिर से लास्ट एक बार और देख लें तो इसका अभ्यास कम से कम आठ से दस बार आपको हर दिन करना है ऐसे सांसों को रोके वान टू थ्री फॉर और फिर रिलीज कर दें पॉस्चर को एक चीज का यहां पर ध्यान रखें कि जो ब्रेत की रिटेंशन है ना वो आप डिसाइड करेंगे कि कितने काउंट में आप कमफर्टेबल हैं जैसे अभी मैंने बहुत नॉर्मल थ्री काउंट या फोर काउंट तक ब्रेत को रिटेन किया आप इस ब्रेत के रिटेंशन को 8 तो इतना जादा टाइम तक रोकने की जरूरत नहीं है जैसे जैसे कुछ हफतों का अभ्यास आपको होता रहेगा आप जादा से जादा अभ्यास करते रहेंगे वैसे ही आपके breath retention का time जो है वो बढ़ता जाएगा लेकिन अगर hip joints tight हैं घुटने में दर्ध हैं तो आपको एक छोटी table लेनी पड़ेगी या आपके पास अगर yoga block हो तो yoga block पे फिर इसका अभ्यास करेंगे तो मैं आपको yoga block के सहारे बताती हो इस तरीके से yoga block ले लिया एक के उपर एक रख लिया और अगर आपके पास yoga block नहीं है तो घर पे आपके आसानी से table होगी यह table नहीं है तो इंटे रख ले लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप गिरे नहीं तो घुटनों को दूर किया घुटनों को दूर करने के बाद shoulders को इन किया shoulders को इन करने के बाद लिफाफे की तरह अपने दोनों हाथों को लेटर की तरह अपने दोनों पैरों के नीचे ऐसे फ सांसों को रोके, retain, one, two, three, सांस को छोड़ दे, धीरे, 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 घुटनों को जितना हो सके, सीधा करे, और सांसों को रोके, one, two, three, सांस ले ले, धीरे, धीरे, और वापस से अपने टेबल पर या योगा ब्लॉक पे बैट जाएं, सांस ले, look up, थोड़ा सा three, exhale, hip up, and अपनी जितना हो सके, घुटनों की तरफ अपने सर को ले के जाएं, सांसों को रोके, one, two, three, तो जब आप इस तरीके से अभ्यास करते रहते हैं, तो इसका काफी अच्छा effect आपके घुटनों के अराउंड, आपके पूरे के पूरे hip-hip joints के अराउंड आता है, और इससे mobility, flexibility, improve होती है, आपके hip-hip joints की, तो इस तरीके से अभ्यास करने के बाद, फिर अपनी yoga block को हटा ले, और yoga block को हटाने के बाद, आराम से अपने पैरों को सीधा करें, और दोनों हाथों को body के पीछे रखें, और पैरों को tap करें, क्योंकि घुटने पर tension हो गई होगी, त दोनों हाथ की हथेलियों को आराम से ऐसे रखड़ें, रब करें, और फिर दोनों हथेलियों को अपने घुटने के उपर ऐसे आराम से रखड़ें, ऐसे, धीरे-धीरे सांस लें, और सांस छोड़ते रहें, ऐसे, इस तरीके से, इस तरीके से, तो देखा आपने कितनी आसा यानी से step by step मैंने आपको सिखाया किस तरीके से करते हैं वायू निसकासनासन का अभ्यास I am sure इस वीडियो की मदद से अब इस आसन को आप आसानी से कर पाएंगे अगर आप चाहते हैं future की मेरी जो आने वाली वीडियोज हैं आपके suggest किये हुए किसी topic पर बने तो आप नीचे मुझे comment करके जरूर बताएगा कि किस topic पर आप चाहते हैं future में मैं वीडियोज अप्लोड करूँ मुझे बहुत खुशी होगी आपके बताए हुए topics पर वीडियो बना के क्योंकि ये channel तो आपके लिए ही है न तो जाने से पहले channel को आपने subscribe कर लिया है इस वीडियो को like कर दिया है और इस channel के link को इस video के link को copy करके अपने दोस्तों और रिश्दारों के साथ जरूर share किया है अपना खूब खयाल रखिये अपने परिवार का खयाल रखिये और योगा अभ्यास निरंतर करते रहिए नेक्स वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी नमस्ते